The Snake and the Mirror ये कहानी लिखिया वाईकॉम मौहमद वशीर ने उन्हें ये कहानी एक होमयोपती के डॉक्टर ने सुनाई थी आप लोग ये लेसन खोल के ये वीडियो सुने लाइन वाइस मैं समरी देती जाऊंगी तो लेसन स्टार्ट होती है ऐसे जहाँ एक ग्रूप साप के टॉपिक पर बात कर रहे थे और एक होमयोपती के डॉक्टर उनको साप की कहानी सुनाने लगए डॉक्टर कहते हैं कभी ऐसा हुआ है आपके साथ के एक साप आपके किसी बॉडी के पार्ट को गोल घे के चिपक गया हो फुल बलडेड कोब्रा यानि एक रियल कोब्रा जिसके वंग्ष में कोई दूसरे साप के जाती का मिक्स्चर नहीं है यानि रियल कोब्रा फैमिली से बिलॉंग करते हैं सब चूप हो जाते हैं डॉक्टर कंटिन्यू करने लगे कहते हैं ये गर्मियों की रात थी दस बज रहे थे मैंने रेस्टराण में डिनर किया और अपने रूम में आने लगा दर्वाजा खोलते ही उपर से एक आवाज आई ये आवाज जानी पहचानी है आप कहा सकते हो कि मैं और चू है ये रूम शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ मैंने माची से केरोसीन का लैम्प जलाया इस घर में इलेक्टरिसीटी नहीं था एक छोटा किराए का घर था मैंने हाली में मेडिकल प्रैक्टिस का सेट अप लगाया है और मेरी तनक्वा थोड़ी सी ही है मेरे सूटकेस में बस साथ रुपे है और साथ में कुछ कमीजे और धोतिया है एक कोट भी है जो मैंने पहन रखी है मैंने अपनी काली कोट सफिद कमीज और बनियान उतारी जो उतनी भी सफिद नहीं है और सब टांग दिया रूम में दो ही खिर्किया है उन्हें खोला ये एक खुला रूम है जिसकी एक खिर्की एक खुले मैदन की तरफ है छट टाइल्स से बना है जो बड़े बड़े गेबल्स यानि इन चीजों के सपोर्ट पर खड़ा है और गेबल्स ऐसे बीम्स के उपर बने है कोई सीलिंग नहीं है यानि ऐसा दिखता है अंदर से हर रोज चुहों की ट्राफिक आती जाती है इन बीम्स पर से मैंना अपना बिस्तर बनाया और दिवार के पास ले आया मैं लेट गया पर सो नहीं पाया मैं वरांदा यानि बैलकनी में चला गया थोड़ी हवा लेने पर वायू देबता शायद जुटी पर है यानि हवा नहीं चल रही है मैं रूम के अंदर चला गया और चेयर पे बैठ गया टेबल के नीचे से मैटेरिया मेडी का नाम की बुक निकाला टेबल पे रख दिया टेबल के ऊपर एक लैंप जल रही है एक आइना और एक कंगी है हमारे पास जब आइना होता है तो खुद को देखने की चाहत होती है मैंने भी खुद को देखा तब के दिनों में मैं सुन्दर ताकी काफी तारिफे किया करता था हमेशा खुद को हैंसम रखने की कोशिश करता था मैं कुआरा था और डॉक्टर था मुझे खुद को सबसे बहतर दिखाना था मैंने कंगी से अपने बाल सवारे अपनी मांग को सही किया ताकी वो सीधा और साफ लगे फिर से उपर से आवाज आई मैंने खुद को गौर से देखा और एक फैसला लिया मैं हर रोज शेव करूँगा और पतली मूचे उगाऊंगा ताकी और हैंसम लगू आफ्टर आल मैं एक बैचलर और डॉक्टर हूँ मैंने आयने में देखा और एक खुबसूरत स्माइल किया मैंने एक और धरती हिलाने वाला फैसला किया मैं शादी करूँगा एक महिला डॉक्टर से जिसके पास अच्छी खासी पैसे हो और मेडिसिन अच्छा प्रैक्टिस करती हो वो मोटी होनी चाहिए किसी वैलिड रीजन से अगर मैं गलती कर वैट हूँ तो वो मेरे पीछे भाग ना पाए वाह काफी दूर की सोच रखते डॉक्टर कुछ ज्यादा ही इमेजिनेटिव है ऐसे ही मैं अपने चेयर पे बैटा हूँ अब और उपर से आवाज नहीं आती पर अचानक एक चीज के गिरने की आवाज है जैते कि फर्ष पे रबर की ट्यूब गिर गई हो पर ओविसली डरने की कोई बात नहीं हाँ सही का रबर की ट्यूब ही तो गिरिया है फुल बलडेड रबर की ट्यूब फिर भी मैं पीछे मुड़ा मुरा ही था कि एक मोटा साप चेर पे रेंगते हुए मेरे कंदे पे गिर गया साप का मेरे उपर गिरना और मेरा मुरना एक साथ हुआ मैं ना तो कूदा ना ही हिला ना ही चिलाया टाइम ही नहीं था वो साप मेरे कंदों से मेरे बाय वाजू पे लिपट गया उसका सर फैला हुआ था और मेरे सर से 3-4 इंच दूर था मैं सिर्फ सांस रूख के नहीं बैटा था मैं दरासल पत्थर बन गया था पर मेरा दिमाग तब भी चल रहा था चारो और बस अंधेरा ही अंधेरा और मैं मांस के शरीर में पत्थर तब मुझे इस दुनिया इस ब्रह्मान के स्रिष्टी करता है के मौजूदगी का एसास हुआ भगवान वहां थे अगर उन्हें मेरी कोई बात पसंद ना है तो इसलिए मैंने इमेजिन करके अपने छोटे से दिल पर चमकील अक्षरों में लिखा ओ गौड मेरे बाए बाजू में दर्द होने लगा जैसे के कोई मोटा भारी रॉड नहीं पिगले हुए आग से बनी रॉड धीरे धीरे पर जबरदस्त तरीकी से मेरे बाजू को पीच रहा है मेरे हाथों में और ताकत नहीं रही मैं अगर थोड़ा भी हिला तो साप डस लेगा मौत मुझसे चार इंच दूरी पर है अगर ऐसा हुआ तो कौन सी दवाई लेनी होगी रूम में कोई दवाई नहीं है मैं हूँ तो आकिर गरीब बेवकूफ डॉक्टर मैं अपने खत्री को भूल के खुद पे हसने लगा अंदरी अंदर लगता है भगवान मुझसे खुश हुए साप अपना सर घुमा लिया वो अपने रिफ्लेक्शन आएने में देखने लगा मैं ऐसा नहीं कह रहा है कि ये पहला साप है जो खुद को आएने में देख रहा होगा पर फिलाल ये वाला साप देख रहा है क्या ये खुद के खुबसूर्ती को निहार रहा है क्या ये कोई important फैसला ले रहा है जैसे कि मूची उगाना eyeshadow या mascara लगाना या अपने सर पे सिंदूर लगाना भरमिलियन मतलब सिंदूर मुझे अभी तक नहीं पता है कि साप male है या female कभी जान भी नहीं पाऊंगा साप मेरे बाजू को छोड़ कर मेरे गोद पर रेंगते हुए table पे उस आएने के पास चला जाता है लगता है उसे अपनी reflection पास से देखनी थी I was no mayor image cut in granite I was no mayor मतलब मैं बस एक मेर मतलब बस या सिर्फ granite मतलब पत्थर image cut in granite मतलब पत्थर की मूर्ती नहीं रहा यानि पूरा बोला जाये तो मैं अब बस एक पत्थर की मूर्ती नहीं रहा मैं अचानक खून मास का आदमी बन गया वहां से सास दबा के उठ गया वहां से वरांदा के दर्वाजे से निकल गया और अपनी जान लेके भाग गया कहानी सुनते वे सब चैन की सास लेते कोई पूछता है डॉक्टर क्या आपकी वाइफ मोटी है डॉक्टर कहते नहीं भागवान को कुछ और ही मनजूर था मेरी वाइफ दूबली पतली है और दौरना तो उसको गॉड गिफ्टेड है किसी ने पूछा कि जब आप भागे तब कि आपको फॉलो किया डॉक्टर कहते मैं भागता गया और अपने दोस्त की घर पहुचा अपने पूरे बॉडी पे तेल लगाया और नहा लिया धुले कपड़े पहन लिया अगले सुबह साड़े आट बजे मैं अपने फ्रेंड और एक दो और लोगों को उस रूम ले गया वहां से अपनी चीज़े निकालने के लिए पर देखा कि मेरे पास ज्यादा चीज़े है ही नहीं ले जाने को कोई चोर लूट पाट करके ले गया ओ नो एक ही दिन में दो चीज़े चोर को भी वही दिन मिला चोर ने तो साफ कर दिया सब पर एक चीज़ छोड़ दिया इंसल्ट करने के लिए मेरी बनियान वही गंदी वैली बनियान उसको भी सफाई का इतना सेंस है कि ये नहीं लेके गया वो रास्कल इसे ले जाता साबुन और पाने से धो सकता था यानि डॉक्टर को चोरी का दुख कम बनियान की इंसल्ट ज्यादा लगी किसी ने पूछा आपने वो साब को देखा डॉक्टर कहते हैं नहीं देखा उसके बाद से वो एक साब था जो कि खुद के ही सुंदर्ता से मोहित हो गया बेसिकली ये एक कॉमेडी स्टोरी है जिसे राइटर ने पूरे हुमर के साथ लिखा है तब ही जिन्दा बच पाओगे